सज्जनों और देवियों, विगत दो दसकों से मेरा संपर्क जहां तक कार्यालीन कार्यभार का प्रस्ण है, देश के बिविन भागों में कार्यरत स्वेचिक हिंदी संस्थाओं से रहा है। अत्ययों आज इस गवरों पूर्ण मंच से संस्थाओं और उनकी हिर्द गिर्द की बातों पर अपने विचार केंदित करूंगा। जहां हिंदी सिच्छन ओम परिच्छा संचालन हिंदी परचार परसार के सरवाधिक रचनातमक कारिकरम हैं, वहीं हिंदी तर छेत्र में हिंदी के लिए अनकूल वाता वरण निर्मार भी एक महतपोन पहलू है। आज इन कारिकरमों के संचालन सहज सुगम नहीं रह गए बलकि चुनोती पूर हो गए हैं। बिद्यारतियों की योगता बढ़ाने के लिए सिच्छायों परिच्छा के अतरिक्त हिंदी वक्तब निवंद वाद विवाद के साथ साथ नाटक एकांकी प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती हैं। हिंदी सिच्छकों परचारकों के लिए सिविर पुनस्चर्या कार सिविर पुरसकार योजना जैसे कारकरम आयोजित किये जाते हैं। अनकूल वाता वरन निर्माड के लिए जहां इन कारकरमों को अधिक प्रभावी और पैडामी बनाने की आवस्दक्ता हैं। वही अन्य प्रभावी कारकरमों की परिकल्पना करनी होगी। हिंदी सिच्चन परिष्चा संचालन और वाता वरन निर्माड इन तीनों के आनुपातिक और सफल आयोजन पर विद्यार्थियों का हिंदी ग्यान अर्थात हिंदी बोलने पढ़ने योम लिखने की दच्चता का पूरा दारोंदार टिका रहता है। आज जबकी बोतेरे विद्यार्थि सिच्चक बनने की राह में परसिच्चन प्राफ्त कर रहे हैं तो हिंदी सिच्चक की योगता योम दच्चता ऐसे ध्यान देने का विशय है जो राज के इतने सारे हिंदी सीखने वाले विद्यार्थियों के इस तर के लिए निडायक यह नकारा नहीं जा सकता कि किसी भी संस्था के लिए उनके परचार के आतारबोत पर संपत्तियां होते हैं। परचारतों के सतप्रयास युम्सुकार से संस्था की जड़े मजबुत होती हैं। वास्तों में हिंदी की परचार योजनाओं का सफल कार्यान वियन सभी संबंदित पच्छों के प्रयास से ही संभव है संसा के पदादिकारी कार्यकरता परचारकड़ विद्यार थी और हंत में किंतु कदापी कम नहीं सरकारी वियस्तता के ताल मेल पर इन सबके कार्यों के उचित समने में का परयतन स्वस्त दिष्टी से निरंतर जारी रहना चाहिए और या भी ध्यान रहे कि जाने अंजाने दामन में दाग ना लग जाए भारत ग्रामों का धेस है और अधिकांस भारती जनता ग्रामों में बस्ती है नगरों और सहरों के नागरिकों को सिच्चा की कई सुगधाएं प्राप्त हैं यों उन्हें हिंदी पढ़ने के यथिश्ट आउसर उपलब्द हो जाते हैं अब आवस्यक्ता इस बात की है कि ग्रामों वासियों को भी हिंदी सीखने के अधिक आउसर प्रदान किये जाएं हिंदी राष्टी अस्मिता राष्टी पहचान राष्टी गवरों की भासा है या राष्ट भासा राज भासा घोसित तो हो चुकी है कि अब तक इसे अपना उ आतन और जनता दोनों और से संवेत प्रयास नहीं होगा लच्च की प्राप्ति नहीं हो सकेगी राष्ट भासा से ही किसी राष्ट की भावात्मक एकता राष्टी एकता की प्राप्ति की जा सकती है अपने देश की भासा को छोड़ किसी अन्विदेशी भासा से इसकी कुछ लोग आज या कहते देखे गए हैं कि राश्टी एकता अंग्रेजी के माध्यम से हो सकती है। कई लोगों की धारणा है कि अंग्रेजी निकाल दी जाए तो राश्ट टुकडे टुकडे हो जाएगा। बैज्यानिक प्रगत रुक जाएगी आदी। इससे बढ़कर ब्रामक विचार और कुछ भी नहीं हो सकता। मैं अंग्रेजी की उपादेता कुण नकार नहीं रहा। किन्तो हर जगा उसका बरचस्थ हो या स्वविकार नहीं हो सकता। किसी देश की भासा के साथ उस देश की संस्कृति, विचारधारा और मान्यताएं जुड़ी रहती हैं। और उन्हें प्रकट करने के लिए उस देश की भासा ही सर्व सच्छम होती है। सुतंता के पूर राष्टी गवरो आम जंता को दिश्टी में रखकर किया जाता था। राष्टी एकता का अर्थ है करोडो भार्दियों की एकता। और वह एकता हिंदी से ही लाई जा सकती है, अंग्रेजी से नहीं। अंग्रेजी को बनाए रखने की नीती मांचिक दास्ता की दियोतक है। और यदि अंग्रेजी और हिंदी भार्ती भासाओं के ब्रुद्ध अंग्रेजी सड़यंत्र को विफल नहीं किया गया, तो जंतंत्र एक मखौल बनकर रह जाएगा। हिंदी और भार्ती भासाओं तो सहोधराएं हैं। उनमें आपसी कोई विरोध नहीं है। उनका विरोध और संग्र्ष तो अंग्रेजी के साथ है। जिस दिन छेती भासाओं अपने छेत के प्रसासन न्याय सिच्छा आदी में इस्थापित हो जाएंगी। उसी दिन राष्टी स्तरपर राष्ट भासा, राजभासा और संफर्ग भासा के रूप में हिंदी के इस्थापित हो जाने का मार्ग प्रस्त हो जाएगा। स्वैचिक हिंदी संसाएं अपने इस मूल उद्देश्द को कभी भी धोमिल होने ना दें। क्योंकि हिंदी के प्रचार प्रसार के छेत्र में वे सरबादिक महत्तपूर्ण इकाईया हैं। इस दृष्टी से मैसूर हिंदी प्रचार परिसद का या कारिकरम सलागनी है कि वह हिंदी के साथ कन्यरतर जिग्यासूं के लिए कन्नड की प्रारम्मिक और उच्छ कछाएं यों परिच्छाएं चला रही हैं। अपनी दैंदिनी में भी हिंदी के साथ साथ कन्नड में दिन और तिथियां दी हैं। इस तरह के छोटे छोटे किन्त दिन दिन के बेवहार में राश्ट भासा और छेतरी भासा साथ साथ गलबहियां डाल कर चलें। इससे बढ़कर सुखद इस्तिती और क्या अफो सकती है। और प्रियसनातकों आज का दिन आपका है और कल का दिन भी आपका ही होगा। विगत महीनों और वर्सों में आपने कठिन प्रिसरम कर हिंदी रत्न अथवा हिंदी पर सिछन की परिच्छाएं दी हैं उत्तिन हुए हैं। आपकी दिच्छा पूरी हो चुकी है। अब आप समाज और राष्ट की सेवा में समर्पित हो जाएं। भारती भासा संस्कृती उनकी रच्छा उनका समवर्धन आपके हाथों सौप दिया गया है। आप दाइतो का निर्वा कर सकें जीवन में सफलता पाएं यही सुब कामना है। जिनोंने हिंदी प्रवेश हिंदी उत्तमा की परिच्छाएं उत्तिन की हैं और वे आगे बढ़ेंगे पढ़ेंगे यही आसा हैं। इस उद्देश की प्राप्ती हेतु स्वच्चिक हिंदी संस्थाओं की विविन परिच्छाओं को मान्यता प्रदान की गई है। अंत में इस गवरव पूर्ण समारों में आपने मुझे आमंत्रित किया उसके लिए पुना धन्यवाद देता हूं।